हे असलाम अलेकुम पीपल आई होप आप सब भी फिच अन फाइन होंगे सो फ्रेंड्स आज के व्लोग में अम्मी आप लोगों के साथ शेयर करेंगी अंडा आलू करी की रेसिपी सो विदाउट एनी डिले लेट्स बिगिन दी व्लोग सो फ्रेंड्स अंडा आलू करी बनानी के लिए मम्मी ने आलू क अच्छे से वाश कर लिया और अब मम्मी आलू और अंडे को अच्छे से बॉयल कर लेंगी सो फ्रेंट्स मम्मी ने एक्स को बॉयल करने को चड़ा दिया है और जब तक सारे एक्स अच्छे से बॉयल हो रहा है तब तक मम्मी एक करी के लिए उसका पेस्ट रड़ी कर लेंगी सो फ्रेंट्स मम्मी ने सारे अंड़े और आलू अच्छे से बॉयल कर लिए हैं और अब मम्मी ने अच्छे से फ्राई कर लेंगी सो फ्रेंट्स अम्मी सारे अंड़ो को साइट से इसी तरह हलका हलका कट कर लेंगी फ्रेंट्स इसलिए कट कर रहें है ताकि जब अंड़ो को मसाले में एड़ करेंगी तो मसालो का एक कम्प्लीट फ्लेवर अंड़े में आए सु प्रेंट जब तक अंडे अच्छे से फ्राई हो रहे हैं तब तक मम्मी आलू को बड़े बड़े पार्स में अच्छे से चॉप कर लेंगी क्यान हो रया प्राइण झाल घएकार भार्स काल Müllcanek अया वार्स बकार कारगा से वार्स उस्ड़ हो रहे हैं क्या एक तक अच्छिंट जब तक म्मी म कर प्रण जब में प्रेंड जब लैस्टून अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब मम्मी इसमें अद्रोक लैस्टून और प्यास का पेस्ट अड़ करेंगी जो मम्मी ने स्टांटिंग में ही प्रिपियर किया था इसी पेस्ट में मम्मी ने सारे मसाले भी अड़ कर दिये थे इसलिए अब मम्मी कोई भी एक्स्ट्रा मसाला नहीं अड़ करेंगी झाल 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 को छुआfa के साओते शूोँ कि इच के साओते तक के साओते फ़ है कि इच च सक्डू़, इच से सकाओते है कि में एडमेनितर घर्श काओते ऊठरों झाल झाल